गरूड़ पुराण में मृत्यु के दौरान शरीर से प्राण कैसे निकलते हैं, इसके बारे में काफी विस्तार से बताया गया है। साथ ही मृत्यु के बाद की स्थितियों का भी वर्णन किया गया है। गरूड़ पुराण के अनुसार जिस समय मनुष्य की मृत्यु होने वाली होती है, वह बोलने की कोशिश करता है, लेकिन बोल नहीं पाता। कुछ समय में उसके बोलने, सुनने आदि की शक्ति नष्ट हो जाती है। आखिर उस व्यक्ति को ऐसा क्या दिखाई देता है कि उसकी जुबान बंद हो जाती है? तो गरूड़ पुराण के अनुसार व्यक्ति की मृत्यु और उसके बाद के आत्मा के सफर को जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम सभी जानते हैं कि जिंदगी का कोई भी भरोसा नहीं है, जीना झूठ और मृत्यु ही सच है। फिर भी मृत्यु के नाम से डर लगता है। जीवन भर में अपनों से चाहे कितनी भी शिकायतें क्यों ना हो, लेकिन उन्हें छोड़कर जाने का मन नहीं करता। सभी को एक न एक दिन मृत्यु जरूर आनी है, फिर भी खुद को इस स्थिति के लिए तैयार नहीं कर पाते हैं। गरूड़ पुराण के अनुसार जब मृत्यु की घड़ी निकट आती है तो यम के दो दूत मरने वाले के प्राणों के सामने आकर खड़े हो जाते हैं। उनको देखकर व्यक्ति बुरी तरह से घबरा जाता है। उसको एहसास हो जाता है कि अब वो नहीं बचेगा। ऐसे में वो अपनों से बहुत कुछ कहना चाहता है, लेकिन बोल नहीं पाता, क्योंकि यमदूत यमपाश फेंक कर शरीर से प्राण खींचने लगते हैं। ऐसे में उसके मुंह से घर घर की आवाज आती है और वह कुछ भी नहीं कह पाता। गरूड़ पुराण में कहा गया है कि जिस समय यमदूत व्यक्ति के शरीर से प्राण खींचते हैं, उस समय व्यक्ति की आंखों के सामने से जीवन की सारी घटनाएं एक एक करके तेजी से गुजरती हैं। यही उसका कर्म बन जाती है, जिसके आधार पर यमराज उसके प्राणों के साथ न्याय करते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि व्यक्ति को जीवन में अच्छे कर्म ही करने चाहिए, ताकि मरते समय वो अपने साथ उन्हीं कर्मों को लेकर जाए। भगवान श्री कृष्ण ने भगवत गीता में कहा है कि व्यक्ति को अपने कर्म करने चाहिए और मोह में नहीं फंसना चाहिए। लेकिन धरती पर आने के बाद ज्यादातर लोग मोह और माया जाल में फंस जाते हैं। यदि इस मोह बंधन से निकल जाए तो उसे प्राण त्यागते समय बहुत कष्ट नहीं होता। लेकिन जो लोग मरते समय में भी मोह का त्याग नहीं कर पाते, उनके प्राण यमराज के दूत जबरन खींचकर ले जाते हैं और ऐसे व्यक्ति को प्राण त्यागते समय बहुत पीड़ा सहनी पड़ती है। गरूड़ पुराण में ऐसा वर्णन मिलता है कि यमराज के दूत आत्मा को यमलोक तक ले जाते समय डराते हैं और उसे नर्क में मिलने वाले दुखों के बारे में बताते हैं। यमदूतों की ऐसी बातें सुनकर आत्मा जोर जोर से रोने लगती है। यमलोक तक जाने का रास्ता बड़ा ही कठिन माना जाता है। जब जीवात्मा तपती हवा और गर्म रेत पर चल नहीं पाती और भूख प्यास से व्याकुल हो जाती है, तब यमदूत उसकी पीठ पर चाबुक मारते हुए उसे आगे बढ़ने के लिए कहते हैं। वह आत्मा जगह जगह गिरती है और कभी बेहोश हो जाती है और फिर भी वह आगे उठकर बढ़ने लगती है। इस प्रकार यमदूत जीव आत्मा को यमलोक में ले जाते हैं। इसके बाद उस आत्मा को उसके कर्मों के हिसाब से सजा देना निश्चित होता है। इसके बाद वह जीव आत्मा यमराज की आज्ञा से फिर अपने ही घर वापस आती है। कहा जाता है कि घर आकर जीव आत्मा अपने शरीर में फिर से प्रवेश करना चाहती है, लेकिन यमदूत उसे अपने बंधन से मुक्त नहीं करते और भूख प्यास के कारण आत्मा रोने लगती है। इसके बाद जब उस आत्मा के पुत्र आदि परिजन अगर पिंडदान नहीं देते तो वह प्रेत बन जाती है और सुनसान जंगलों में लंबे समय तक भटकती रहती है। गरूड़ पुराण के अनुसार मनुष्य की मृत्यु के बाद दस दिन तक पिंडदान अवश्य करना चाहिए।
यमदूतों द्वारा तेरहवें दिन फिर से आत्मा को पकड़ लिया जाता है। इसके बाद वह भूख प्यास से तड़पती सैंतालीस दिन तक लगातार चलकर यमलोक पहुंचती है। गरुड़ पुराण अनुसार बुरे कर्म करने वाले लोगों को नरक में कड़ी सजा दी जाती है, जैसे लोहे के जलते हुए तीर से इन्हें भींदा जाता है। लोहे की नुकीली तारों में पाप करने वालों को पिरोया जाता है। कई आत्मा को लोहे की बड़ी चट्टानों के नीचे दबाकर सजा दी जाती है। किस आत्मा को क्या सजा मिलनी है, यह उसके कर्म निश्चित करते हैं। इसलिए कहा जाता है कि मनुष्य को छल, कपट, ईर्ष्या, मोह त्याग कर केवल सुकर्म ही करने चाहिए। तो मित्रों, यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।